आज ये हालात हो गए हैं कि उन्होंने स्कूलों की जमीन को भी बेचना शुरू कर दिया है ये 15 दिसंबर को होने वाली जो नौर्थ MCD की स्टैंडिंग कमिटी की मीटिंग है उसका अजेंडा है और अजेंडा आइटम 113 ये है कि नौर्थ MCD में शालिमार बाग के AC ब्लॉक में जो MCD प्राइमरी स्कूल है उसको बेचने का प्रस्ता नौर्थ MCD 15 तारीख की स्टैंडिंग कमिटी की मीटिंग में लेके आ रही है ये क्या हालत हो गई है हमारे देश की ये क्या हालत हो गई है MCD की कि यहां तक तो हमने सुना था कि बच्चे स्कूल छोड़के जा रही है स्कूलों को बंद कर दिया जा रहा है लेकिन आज भाजपा शासित MCD में स्कूलों की जमीन को बेचा जा रहा है आज हम यहां पहुँच गए हैं और ना से स्कूल की जमीन को बेचा जा रहा है स्कूल की जमीन को मार्केट रेट से बहुत कम दामों पे बेचा जा रहा है क्यूं? क्यूंकि किसी से जरूर भाजपा के नेताओं ने, भाजपा के पारशदों ने सांट गाट कर ली होगी उनको ये लग रहा है कि अपरेल में तो हमारी सरकार जाने वाली है अपरेल में तो हमारा शासन जाने वाला है उससे पहले जितनी जेब भर सकते हैं वो भर लीजी जो ये 2800 स्क्वेर मीटर का प्लॉट है जहां पे अभी एक M.C.R.E. का प्राइमरी स्कूल है उसको 126 करोड की रेट पर बेचा जा रहा है वो प्राइस सेट करी गई है उसकी सेल के लिए और जबकी आप देखिए कि उस में अगर हम शाली मारबाग के उस इलाके में मार्केट रेट को देखने जाएं तो मार्केट रेट उस प्लॉट का कम से कम 200 करोड है सिर्फ रेजिदेंशल एरिया के लिए और उस प्लॉट पर जहां पर स्कूल है उसको कमर्शल पार्किंग के लिए बेचा जा रहा है और उस पूरे एरिया में पार्किंग के अगर हम कमर्शल रेट के हिसाब से जमीन की वैल्यू लगाएं तो वो 500 करोड की बिकेगी ये MCD की कहानी है कि एक तरफ दिल्ली सरकार है जो नए स्कूल खोल रही है हजारों नए कमरे बना रही है जहां पे इस साल दो लाक से जादा ब वहां पर हम टीचरों को ट्रेनिंग के लिए विदेश भीजते हैं जहां के बच्चे IIT में एडिमिशन ले रहे हैं नीट में एडिमिशन ले रही हैyorum जहां के बच्चे बिजनश ब्लास्टर्स जैसे प्रोगराम के मादमे हम से औंट्रपरनार्स बन रहे हैं इन्वेस्ट के लिए अपने सरकारी स्कूल को बेच डालेंगे। आज ये हद तक भाजपा शासित MCD का भरष्टा चार पहुंच गया है। उन्हें लगता है कि आखरी चार महीने में जो बेच सकते हैं वो बेच डालिए। जेब में जितने पैसे भर सकते हैं वो भर डालिए।